नमस्कार दोस्तों, स्वागत है Uttarakhand next exam YouTube channel पर। आज आपके सामने है भारतीय संविधान का भाग 2, नागरिकता अनुच्छेद 5 से 11। तो अब इसमें देखते हैं कि इसमें क्या क्या है। अनुच्छेद 5 पे चलते हैं सबसे पहले। तो अनुच्छेद 5 में संविधान के प्रारंभ पर नागरिकता, व्य-, कोई व्यक्ति भारत का नागरिक होगा यदि वो जन-, जन्म से उसका जन्म भारत में हुआ हो। सेकंड है इसमें माता पिता में से किसी एक का जन्म भारत में हुआ हो और संविधान लागू होने के 5 वर्ष पूर्व से भारत में रह रहा हो। तो इसमें है तीन बातें, इसमें ये तीन बातें इसमें कही गई है। तो इन तीनों को आप अपने दिमाग में रखेंगे। आगे नेक्स्ट चलते हैं अनुच्छेद 6 पे। 6 में क्या बात कही गई है, पाकिस्तान से भारत को प्रव्रजन करने वाले कुछ व्यक्तियों के नागरिक संबंधी अधिकार। जब भारत आज़ाद हुआ तो उस टाइम की ये बात है, जब संविधान नया नया बन रहा था उस टाइम के लिए ये अनुच्छेद थे। तो ये छठवां अनुच्छेद। अब सातवें पे चलते हैं। भारत से पाकिस्तान प्रव्रजन करने वाले, भारत से पहले वो व्यक्ति भारत से पाकिस्तान गए और फिर पुनः भारत में लौट गए, तो उनके संबंधी नागरिक अधिकार है अनुच्छेद 7 में। पहले वहाँ गए पाकिस्तान, फिर वहीं से आ-, वापस आ गए, अच्छा नहीं लगा होगा तो वापस, तो एक अनुच्छेद उनके लिए बनाया गया था उस टाइम में, अनुच्छेद 7। अब अनुच्छेद 8 पे चलते हैं। भारत के बाहर रहने वाले भारतीय मूल के कुछ व्यक्तियों के नागरिक संबंधी अधिकार। भारत के बाहर मतलब कई और देशों में भी जो रह रहे होंगे भारतीय मूल के, उनके लिए ये नागरिक संबंधी अधिकार है अनुच्छेद 8 में। अब अनुच्छेद 9 को 9 है, अन्य देश की नागरिकता ग्रहण करने पर भारतीय नागरिकता की समाप्ति। ये मोस्ट इम्पोर्टेंट, अ, अनुच्छेद है कि अगर आप किसी अन्य देश की नागरिकता ग्रहण कर लेते हैं तो आपकी नागरिकता खत्म हो जाती है। तो मोस्ट इम्पोर्टेंट है मेरे हिसाब से। आगे चलते हैं, अनुच्छेद नंबर 10 पे चलते हैं। कुछ स्थितियों में नागरिकता के अधिकार बने रहने का वर्णन जिस प्रकार की विधि संसद बनाएगी। तो ये 10वां अनुच्छेद है। और अब आता है एक मोस्ट इम्पोर्टेंट अनुच्छेद, संसद को अधिकार है कि वह नागरिकता अर्जन और समाप्ति के के तथा नागरिकता से संबंधित अन्य सभी विषयों के संबंध में विधि का निर्माण कर सकती है। किसी को अगर नागरिकता देनी है, उसकी समाप्त करनी है, उसके लिए संसद क्या कर सकती है, एक नियम बना सकती है। अभी अभी आप इस पे हो हल्ला हो रहा है, जो भी अभी नागरिकता अधिनियम आया था, तो एक तरह से वही है कि संसद को अधिकार है कि वह नागरिकता अर्जन और समाप्ति के तथा नागरिकता से संबंधित अन्य सभी विषयों के संबंध में विधि का निर्माण कर सकती है, यानी नागरिकता देने और लेने के लिए विधि बना सकती है। ठीक, नागरिकता। अब इसी के लिए हमने एक नागरिकता अधिनियम 1955 के आधार पर नागरिकता को ग्रहण करने के लिए पांच आधार दिए गए हैं। और वो आधार कौन-कौन से हैं? आप पहला है जन्म से, दूसरा है वंश के आधार पर, तीसरा है पंजीकरण द्वारा, और चौथा है प्राकृतिक रूप से या देसीकरण से। ठीक, किसी भूभाग को भारत में सम्मिलित किए जाने पर। ठीक है, तो भूभाग मतलब जैसे सिक्किम को शामिल किया तो वहाँ के जो भी लोग थे वो भारत के हो गए। ठीक, और बाकी सब आप जान जान ही रहे हैं, इसमें कोई बड़ी बात नहीं जो और ऑप्शन है। तो आगे आ, आगे चलते हैं नेक्स्ट, नागरिकता समाप्ति के आधार। तो उन्नीस सौ जो पचपन में नागरिकता अधिनियम बना था उसी पे के आधार पर हमने समाप्ति के भी सात आधार हैं। स्वेच्छा से नागरिकता त्याग देना, किसी अन्य देश की नागरिकता ग्रहण कर लेना, किसी अन्य देश की नागरिकता अगर कोई ग्रहण कर लेता है तो उसकी भी नागरिकता समाप्त हो जाती है। नेक्स्ट है सरकार द्वारा नागरिकता से वंचित कर दिए जाने पर, अगर सरकार ही वंचित कर दे, और अवैध तरीके से नागरिकता ग्रहण करना, किसी ने अवैध तरीके से नागरिकता ग्रहण कर ली, सरकार को पता चल गया तो उसकी नागरिकता खत्म। संविधान का अनादर करने पर, अगर कोई संविधान का अनादर करता है तो उसकी नागरिकता भी खत्म की जा सकती है। शत्रु देश के साथ गुप्त संबंध बनाने पर, अगला है छठवां, शत्रु देश के साथ गुप्त संबंध बना दिए। सपोज पाकिस्तान जैसा हमारा शत्रु देश है तो उसके साथ अगर गुप्त संबंध बना दिए तो नागरिकता खत्म हो सकती है। सातवां है सात वर्ष वर्ष देश के बाहर रह रहा हो, सात वर्ष से देश के बाहर रह रहा हो। अब बीच में थोड़ा बहुत कहीं पे करेक्शन होगा लैंग्वेज में तो आप सुधार लें उसको, और जब भी आपको अगर पीडीएफ चाहिए होगी तो आपको हम एक करेक्शन करके दे देंगे आपको। ठीक है, आगे चलते हैं। नोट नोट देख लेते हैं। नागरिकता से संबंधित भाग 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास को ही लागू कर दिया गया था। ये पूरा जो भाग है ये उन्नीस सौ उनपचास में ही लागू कर दिया था, 26 नवंबर को ही लागू कर दिया था।
ठीक है, आगे चलते हैं। भारतीय संविधान ने एकल नागरिकता को अपनाया है। क्या है? एकल नागरिकता हमारी। ठीक, आगे चलते हैं। भारत की नागरिकता भारत का गृह मंत्रालय करता है, गृह मंत्रालय प्रदान करता है नागरिकता। आगे चलते हैं। अगर आपको मोर अपडेट्स चाहिए तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।